C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छह की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय बारह। अनुपात और समानुपात। पृष्ठ दो सौ पिछहत्तर। प्रयास कीजिए। जाँच कीजिए कि दिए गए अनुपात समान हैं, अर्थात वे समानुपात में हैं। यदि हाँ तो उन्हें सही ढंग से लिखिए। एक एक अनुपात पाँच और तीन अनुपात पंद्रह। दो दो अनुपात नौ और अठारह अनुपात इक्यासी। तीन, पंद्रह अनुपात पैंतालीस और पाँच अनुपात पच्चीस। चार चार अनुपात बारह और नौ अनुपात सत्ताईस। पाँच, दस रुपए का पंद्रह रुपए और चार का छह से। समानुपात के कथन में क्रम में ली गई चारों राशियाँ पद कहलाती हैं। पहले और चौथे पद को चरम पद या सिरों के पद कहते हैं। दूसरे और तीसरे पद को मध्य पद कहते हैं। उदाहरण के लिए पैंतीस अनुपात सत्तर बराबर दो अनुपात चार। पैंतीस, सत्तर, दो और चार पद हैं, जिसमें से पैंतीस तथा चार चरम पद हैं और सत्तर तथा दो मध्य पद हैं। उदाहरण आठ। क्या अनुपात 25 ग्राम अनुपात 30 ग्राम और 40 ग्राम अनुपात 48 ग्राम समानुपात में हैं? हल 25 ग्राम अनुपात 30 ग्राम बराबर 25 बटा तीस बराबर पाँच अनुपात छः। चालीस ग्राम अनुपात अड़तालीस ग्राम बराबर चालीस बटा अड़तालीस बराबर पाँच अनुपात छः। इसलिए पच्चीस अनुपात तीस बराबर चालीस अनुपात अड़तालीस। अतः अनुपात पच्चीस ग्राम अनुपात तीस ग्राम और चालीस किलोग्राम अनुपात अड़तालीस किलोग्राम समानुपात में हैं, अर्थात पच्चीस अनुपात तीस बराबर चालीस अनुपात अड़तालीस। इसमें पच्चीस अड़तालीस चरम पद हैं और तीस चालीस मध्य पद हैं। उदाहरण नौ। क्या तीस, चालीस, पैंतालीस और साठ समानुपात में हैं? पृष्ठ दो सौ छिहत्तर।
हल। तीस और चालीस का अनुपात बराबर तीस बटा चालीस बराबर तीन अनुपात चार। पैंतालीस और साठ का अनुपात बराबर पैंतालीस बटा साठ बराबर तीन अनुपात चार। क्योंकि तीस अनुपात चालीस बराबर पैंतालीस अनुपात साठ, अतः तीस, चालीस, पैंतालीस, साठ समानुपात में हैं। उदाहरण दस। क्या पंद्रह सेंटीमीटर का दो मीटर से और दस सेकंड का तीन मिनट से अनुपात एक समानुपात बनाते हैं? हल। पंद्रह सेंटीमीटर का दो मीटर से अनुपात बराबर पंद्रह अनुपात दो गुणा सौ, क्योंकि एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर बराबर तीन अनुपात चालीस। दस सेकंड का तीन मिनट से अनुपात बराबर दस अनुपात तीन गुणा सौ, क्योंकि एक मिनट बराबर साठ सेकंड बराबर एक अनुपात अठारह। क्योंकि तीन अनुपात चालीस बराबर नहीं है एक अनुपात अठारह के, अतः दिए हुए अनुपात समानुपात नहीं बनाते हैं। प्रश्नावली बारह दशमलव दो। एक, क्या निम्न राशियाँ समानुपात में हैं? ए, पंद्रह, पैंतालीस, चालीस, एक सौ बीस। बी, तैंतीस, एक सौ इक्कीस, नौ, छियानवे। सी, चौबीस, अट्ठाईस, छत्तीस, अड़तालीस। डी, बत्तीस, अड़तालीस, सत्तर, दो सौ दस। ई, चार, छः, आठ, बारह। एफ, तैंतीस, चवालीस, पिछहत्तर, सौ। दो। निम्न में से प्रत्येक कथनों के आगे सत्य या असत्य लिखिए। ए, सोलह अनुपात चौबीस बराबर बीस अनुपात तीस। बी, इक्कीस अनुपात छः बराबर पैंतीस अनुपात दस। सी, बारह अनुपात अठारह बराबर अट्ठाईस अनुपात बारह। डी, आठ अनुपात नौ बराबर चौबीस अनुपात सत्ताईस। ई, पाँच दशमलव दो अनुपात तीन दशमलव नौ बराबर तीन अनुपात चार। एफ, शून्य दशमलव नौ अनुपात शून्य दशमलव तीन छः बराबर दस अनुपात चार। तीन। क्या निम्न कथन सही हैं? ए, चालीस व्यक्ति अनुपात दो सौ व्यक्ति बराबर पंद्रह रुपये अनुपात पिछहत्तर रुपये।
बी, सात दशमलव पाँच लीटर अनुपात पंद्रह लीटर बराबर पाँच किलोग्राम अनुपात दस किलोग्राम। सी, निन्यानवे किलोग्राम अनुपात पैंतालीस किलोग्राम बराबर चवालीस रुपये अनुपात बीस रुपये। डी, बत्तीस मीटर अनुपात चौंसठ मीटर बराबर छह सेकंड अनुपात बारह सेकंड। ई, पैंतालीस किलोमीटर अनुपात साठ किलोमीटर बराबर बारह घंटे अनुपात पंद्रह घंटे। चार, जांचिए कि क्या निम्न अनुपात समानुपात बनाते हैं। यदि समानुपात बनता हो तो मध्य पद और चरम पद भी लिखिए। ए, 25 सेंटीमीटर अनुपात एक मीटर और चालीस रुपये अनुपात एक सौ साठ रुपये। बी, उनतालीस लीटर अनुपात पैंसठ लीटर और छह बोतल अनुपात दस बोतल। सी, दो किलोग्राम अनुपात अस्सी किलोग्राम और पच्चीस किलोग्राम अनुपात छह सौ पच्चीस ग्राम। डी, दो सौ मिलीलीटर अनुपात दो दशमलव पाँच लीटर और चार रुपये अनुपात पचास रुपये। पृष्ठ दो सौ सतहत्तर। बारह दशमलव चार। Ekik Vidhi. निम्न परिस्थितियों को लें। दो सहेलियाँ रेशमा और सीमा बाजार से अभ्यास पुस्तिका खरीदने जाती हैं। रेशमा ने चौबीस रुपए में दो अभ्यास पुस्तिका खरीदी। एक अभ्यास पुस्तिका का मूल्य ज्ञात कीजिए। 80 किलोमीटर की दूरी तय करने में एक स्कूटर में दो लीटर पेट्रोल लगता है। एक किलोमीटर तय करने के लिए कितना पेट्रोल लगेगा? ये उदाहरण हमारी दैनिक जीवन की समस्याओं पर आधारित हैं। आप इन्हें कैसे हल करेंगे? पहले उदाहरण को पुनः लें। दो अभ्यास पुस्तिकाओं का मूल्य बराबर चौबीस रुपये। अतः एक अभ्यास पुस्तिका का मूल्य बराबर चौबीस रुपये भाग दो बराबर बारह रुपये। यदि आपको पाँच ऐसी अभ्यास पुस्तिकाओं का मूल्य ज्ञात करने के लिए कहा जाए तो ये इस प्रकार होगा। बारह रुपये गुणा पाँच बराबर साठ रुपये होगा। दूसरे उदाहरण को भी पुनः लें। हम जानना चाहते हैं कि एक किलोमीटर जाने में कितना पेट्रोल लगेगा। अस्सी किलोमीटर चलने के लिए पेट्रोल लगता है बराबर दो लीटर। एक किलोमीटर चलने के लिए पेट्रोल लगता है बराबर दो बटा अस्सी बराबर एक बटा चालीस लीटर।
अब यदि आपसे पूछा जाए कि 120 किलोमीटर जाने में कितना पेट्रोल लगेगा, तब आवश्यक पेट्रोल की मात्रा होगी एक बटा चालीस गुणा एक सौ बीस लीटर बराबर तीन लीटर। वह विधि जिसमें हम पहले एक इकाई का मान निकालते हैं और फिर जितनी इकाइयों का मान निकालने को कहा जाए निकालते हैं, वह Ekik Vidhi कहलाती है। प्रयास कीजिए। एक, पाँच ऐसी ही समस्याएँ बनाएँ और अपने मित्रों से हल करवाएँ। दो, निम्न सारणी को पढ़कर पूरा करें। समय दो घंटे। करण द्वारा तय की गई दूरी आठ किलोमीटर। कृति द्वारा तय की गई दूरी छह किलोमीटर। समय एक घंटा। करण द्वारा तय की गई दूरी चार किलोमीटर। कृति द्वारा तय की गई दूरी डैश। समय चार घंटे। करण द्वारा तय की गई दूरी डैश। कृति द्वारा तय की गई दूरी डैश। पृष्ठ दो सौ अठहत्तर। करण द्वारा एक घंटे में तय की गई दूरी बराबर आठ बटा दो किलोमीटर बराबर चार किलोमीटर। अतः करण द्वारा चार घंटों में तय की गई दूरी बराबर चार गुणा चार बराबर सोलह किलोमीटर। इसी प्रकार कृति द्वारा चार घंटों में तय की गई दूरी एक घंटे में तय की गई दूरी निकालकर ज्ञात की जा सकती है। उदाहरण ग्यारह। यदि छह जूस की केन का मूल्य दो सौ दस रुपये हो तो चार केन का मूल्य ज्ञात कीजिए। हल। जूस की छह केन का मूल्य बराबर दो सौ दस रुपये। अतः जूस की एक केन का मूल्य बराबर दो सौ दस भाग छह बराबर पैंतीस रुपये। अतः जूस की चार केन का मूल्य बराबर पैंतीस रुपये गुणा चार बराबर एक सौ चालीस रुपये। इस प्रकार जूस की चार केन का मूल्य एक सौ चालीस रुपये होगा। उदाहरण बारह। एक मोटरसाइकिल से 220 किलोमीटर दूरी तय करने पर पाँच लीटर पेट्रोल लगता है तो एक दशमलव पाँच लीटर पेट्रोल में कितनी दूरी तय की जाएगी? हल। पाँच लीटर में मोटरसाइकिल द्वारा तय की गई दूरी बराबर 220 किलोमीटर। एक लीटर में मोटरसाइकिल द्वारा तय की गई दूरी बराबर 220 बटा पाँच किलोमीटर। एक दशमलव पाँच लीटर में मोटरसाइकिल द्वारा तय की गई दूरी दो सौ बीस बटा पाँच गुणा एक दशमलव पाँच किलोमीटर बराबर दो सौ बीस बटा पाँच गुणा पंद्रह बटा दस किलोमीटर बराबर छियासठ किलोमीटर। अतः एक दशमलव पाँच लीटर पेट्रोल में छियासठ किलोमीटर की दूरी तय की जा सकती है। उदाहरण तेरह। एक दर्जन साबुन की टिक्कियों का मूल्य एक सौ तिरपन रुपये साठ पैसे है। ऐसी ही पंद्रह साबुन की टिक्कियों का मूल्य ज्ञात कीजिए। हल। हम जानते हैं कि एक दर्जन बराबर बारह, क्योंकि बारह साबुन की टिक्कियों का मूल्य बराबर एक सौ तिरपन रुपये साठ पैसे, अतः एक साबुन की टिक्की का मूल्य बराबर एक सौ तिरपन दशमलव साठ बटा बारह बराबर बारह रुपये अस्सी पैसे, अतः पंद्रह साबुन की टिक्कियों का मूल्य बराबर बारह रुपये अस्सी पैसे गुणा पंद्रह बराबर एक सौ बानवे रुपये। इस प्रकार पंद्रह साबुन की टिक्कियों का मूल्य एक सौ बानवे रुपये। उदाहरण चौदह। एक सौ पाँच लिफाफों का मूल्य तीन सौ पचास रुपये है। सौ रुपये में कितने लिफाफे खरीदे जा सकते हैं? हल। तीन सौ पचास रुपये में खरीदे जा सकने वाले लिफाफों की संख्या बराबर एक सौ पाँच। अतः एक रुपये में खरीदे जा सकने वाले लिफाफों की संख्या बराबर एक सौ पाँच बटा तीन सौ पचास। पृष्ठ दो सौ उनासी। अतः सौ रुपये में खरीदे जा सकने वाले लिफाफों की संख्या बराबर एक सौ पाँच बटा तीन सौ पचास गुणा सौ बराबर तीस। इस प्रकार तीन सौ पचास रुपये में तीस लिफाफे खरीदे जा सकते हैं। उदाहरण पंद्रह। एक कार दो एक बटा दो घंटों में नब्बे किलोमीटर चल सकती है। ए, उसी चाल से तीस किलोमीटर दूरी तय करने में कितना समय लगेगा? बी, उसी चाल से दो घंटे में कितनी दूरी तय करेगी? हल। ए, पहली स्थिति में दूरी ज्ञात है और समय अज्ञात है, अतः हम इस तरह करेंगे। दो एक बटा दो घंटे बराबर पाँच बटा दो घंटे बराबर पाँच बटा दो गुणा साठ मिनट बराबर एक सौ पचास मिनट। नब्बे किलोमीटर की दूरी तय करने में समय लगा बराबर एक सौ पचास मिनट। अतः एक किलोमीटर की दूरी तय करने में समय लगा एक सौ पचास बटा नब्बे मिनट। अतः तीस किलोमीटर की दूरी तय करने में समय लगा एक सौ पचास बटा नब्बे गुणा तीस मिनट बराबर पचास मिनट। इस प्रकार तीस किलोमीटर की दूरी तय करने में पचास मिनट लगेंगे।
बी। इस दूसरी स्थिति में दूरी अज्ञात है और समय ज्ञात है। अतः इस प्रकार आगे बढ़ेंगे। दो एक बटा दो घंटे बराबर पाँच बटा दो घंटे। पाँच बटा दो घंटों में तय की गई दूरी बराबर नब्बे किलोमीटर। अतः एक घंटे में तय की गई दूरी बराबर नब्बे भाग पाँच बटा दो किलोमीटर बराबर नब्बे गुणा दो बटा पाँच बराबर छत्तीस किलोमीटर। अतः दो घंटों में तय की गई दूरी बराबर छत्तीस गुणा दो बराबर बहत्तर किलोमीटर। इस प्रकार दो घंटे में बहत्तर किलोमीटर की दूरी तय की गई। प्रश्नावली बारह दशमलव तीन। एक, यदि सात मीटर कपड़े का मूल्य एक हज़ार चार सौ सत्तर रुपये हो तो पाँच मीटर कपड़े का मूल्य ज्ञात कीजिए। दो, एकता दस दिन में तीन हज़ार रुपये अर्जित करती है, तीस दिन में वो कितना अर्जित करेगी? तीन, यदि पिछले तीन दिन में दो सौ छिहत्तर मिलीमीटर वर्षा होती है तो एक सप्ताह यानी सात दिन में कितने सेंटीमीटर वर्षा होगी? यह मानते हुए कि वर्षा उसी गति से हो रही है। पृष्ठ 280 चार, पाँच किलोग्राम गेहूँ का मूल्य इक्यानवे रुपये पचास पैसे है। ए, आठ किलोग्राम गेहूँ का मूल्य क्या होगा? बी, एक सौ तिरासी रुपये में कितना गेहूँ खरीदा जा सकता है? पाँच, पिछले तीस दिनों में तापमान पंद्रह डिग्री सेल्सियस गिरता है। यदि तापमान की गिरावट इसी गति से जारी रहे तो अगले दस दिनों में तापमान कितने डिग्री गिरेगा? छह, शाइना तीन महीने का किराया पंद्रह हज़ार रुपये देती है। उसे पूरे वर्ष का किराया कितना देना होगा यदि वर्ष भर किराया समान रहे? सात, चार दर्जन केलों का मूल्य एक सौ अस्सी रुपये है। नब्बे रुपये में कितने केले खरीदे जा सकते हैं? आठ, बहत्तर पुस्तकों का भार नौ किलोग्राम है। ऐसी चालीस पुस्तकों का भार कितना होगा? नौ, एक ट्रक में पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर चलने पर 108 लीटर डीजल लगता है। 1650 किलोमीटर की दूरी तय करने में कितने लीटर डीजल लगेगा? दस, राजू ने 150 रुपए में दस पेन और मनीष ने चौरासी रुपए में सात पेन खरीदे। ज्ञात कीजिए किसने पेन सस्ते खरीदे। ग्यारह, अनीश ने छह ओवर में बयालीस रन बनाए और अनूप ने सात ओवर में तिरसठ रन बनाए। एक ओवर में किसने अधिक रन बनाए?
हमने क्या चर्चा की? एक एक जैसी राशियों की तुलना करने के लिए हम साधारणतः राशियों के अंतर द्वारा तुलना विधि प्रयोग करते हैं। दो, बहुत सी परिस्थितियों में भाग द्वारा तुलना अधिक अच्छी होती है, अर्थात एक राशि दूसरी राशि का कितना गुना है, इस विधि को भाग द्वारा तुलना कहते हैं। उदाहरण के लिए ईशा का भार 25 किलोग्राम है और उसके पिता का भार 75 किलोग्राम है। हम कहेंगे कि ईशा के पिता के भार का ईशा के भार के साथ अनुपात तीन अनुपात एक है। तीन, अनुपात द्वारा तुलना में दोनों राशियों की इकाइयाँ समान होनी चाहिए। यदि वे समान नहीं हैं तो अनुपात लेने से पहले उन्हें समान बना लेना चाहिए। चार अलग-अलग परिस्थितियों में अनुपात समान हो सकता है। पाँच, अनुपात तीन अनुपात दो और दो अनुपात तीन एक दूसरे से भिन्न हैं। इस प्रकार जिस क्रम में राशियाँ ली गई हैं वह महत्वपूर्ण है। छह, एक अनुपात को भिन्न भी माना जा सकता है, अतः दस अनुपात तीन बराबर दस बटा तीन है। सात, दो अनुपात तुल्य होंगे यदि उनकी संगत भिन्न भी तुल्य हों, अतः तीन अनुपात दो तुल्य है छह अनुपात चार या बारह अनुपात आठ के। पृष्ठ दो सौ इक्यासी। आठ, एक अनुपात को न्यूनतम रूप में बदला जा सकता है। उदाहरण के लिए अनुपात पचास अनुपात पंद्रह को पचास बटा पंद्रह भी लिख सकते हैं और न्यूनतम रूप में पचास बटा पंद्रह बराबर दस बटा तीन है। इस प्रकार न्यूनतम रूप में पचास अनुपात पंद्रह बराबर दस अनुपात तीन है। नौ, चार राशियाँ समानुपात में कहलाएँगी यदि पहली और दूसरी राशि का अनुपात तीसरी और चौथी राशि के अनुपात के बराबर हो। इस प्रकार तीन, दस, पंद्रह, पचास समानुपात में हैं, क्योंकि तीन बटा दस बराबर पंद्रह बटा पचास है। हम समानुपात को तीन कॉलन दस डबल कॉलन पंद्रह कॉलन पचास के रूप में दर्शाते हैं और तीन अनुपात दस बराबर पंद्रह अनुपात पचास के रूप में पढ़ते हैं। ऊपर दिए समानुपात में तीन और पचास चरम पद हैं तथा दस और पंद्रह मध्य पद हैं।
दस, समानुपात में क्रम महत्वपूर्ण है। तीन, दस, पंद्रह और पचास समानुपात में हैं, लेकिन तीन, दस, पचास और पंद्रह नहीं हैं, क्योंकि तीन बटा दस पचास बटा पंद्रह के बराबर नहीं है। ग्यारह, वह विधि जिसमें हम पहले एक इकाई का मान निकालते हैं और फिर वांछित इकाइयों का मान निकालते हैं, इकाई विधि कहलाती है। माना कि छह केन का मूल्य दो सौ दस रुपये है। चार केन का मूल्य इकाई विधि से ज्ञात करने के लिए हम पहले एक केन का मूल्य ज्ञात करेंगे, जो कि दो सौ दस बटा छह रुपये या पैंतीस रुपये होगा। इसी से हम चार केन का मूल्य पैंतीस रुपये गुणा चार या एक सौ चालीस रुपये निकालेंगे। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.